हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज आप ये मान के चलो कि शायद ये चैप्टर हम खत्म कर लें, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं ट्वेल्थ चैप्टर का क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है। देखो बच्चों, क्वेश्चन में क्या है, बहुत सिंपल सी चीज है कि आपके पास एक स्क्वायर दिया हुआ है, यानी हैंकरचीफ, हैंकरचीफ मतलब रुमाल, और इसमें ना नाइन Circle दिए हुए हैं। कितने Circle दिए हुए हैं? नाइन Circle दिए हुए हैं, ऐसे नाइन Circle दिए हुए हैं, और सबका रेडियस सेम है भाई, ठीक है। मेरे से छोटा बड़ा बन रहा है क्योंकि हाथ में बच्चों इतनी परफेक्शन तो होती नहीं, ठीक है। ये ठीक है भाई। तो कह रहा है ये जो Circle है ना, इसमें डिजाइन बने हुए हैं। Circle में क्या बने हुए हैं? डिजाइन बने हुए हैं, ठीक है। इन Circle में डिजाइन बने हुए हैं। तो कह रहा है बताओ कि ये जो खाली रिमेनिंग पार्ट बच गया, ये ये जो रिमेनिंग पार्ट बच गया, इसका एरिया क्या है। तो मेरे हिसाब से तो आप दो मिनट में आंसर निकाल चुके हो क्या, कि भाई इस रुमाल के एरिया में से, इस स्क्वायर रुमाल के एरिया में से ये नाइन Circle का एरिया माइनस कर दो तो बचा हुआ रिमेनिंग पार्ट आ जाएगा, बचा हुआ रिमेनिंग पार्ट आ जाएगा। तो बस सबसे पहले ये देखो भाई, इन सबकी रेडियस सेवन सेंटीमीटर है, सबकी रेडियस सेवन सेंटीमीटर है। तो जब रेडियस सेवन है तो डायमीटर कितना होगा? Seven seven fourteen, seven seven fourteen, seven seven fourteen, तो फोर्टीन यहां तक, फोर्टीन यहां तक, फोर्टीन यहां तक, तो टोटल रुमाल का जो साइड आया वो कितना आया भाई? फोर्टी टू सेंटीमीटर। सही बात है। तो लिखो radius of circular design, circular design, ठीक है जी, कितना है? सेवन सेंटीमीटर। वृत्ताकार डिजाइन, डिजाइन की त्रिज्या, ठीक है, डायामीटर ऑफ सर्कुलर डिजाइन, तो सेवन प्लस सेवन, तो भाई क्या टू इंटू में सेवन, फोर्टीन सेंटीमीटर। डिजाइन, ठीक है, वृत्ताकार डिजाइन का यहाँ पे लिख लो, वृत्ताकार डिजाइन का व्यास, तो इतना आ गया 14 centimetre. Now side of square handkerchief, side of square handkerchief is equal to क्या होगा बच्चों, इज इक्वल टू क्या होगा, 3 इंटू में डायामीटर ऑफ Circle, ठीक है, 3 इंटू में डायमीटर ऑफ Circle, मतलब क्या, रुमाल, रुमाल, वर्गाकार रुमाल, वर्गाकार रुमाल की भुजा, ठीक है, क्या है भाई, 3 गुना में वृत्त का व्यास, 3 गुना में वृत्त का व्यास, ठीक है, क्यों, क्योंकि एक व्यास, दो व्यास, तीन व्यास, तीन डायमीटर से मिलके बना है, तो मतलब 42 सेंटीमीटर ये इसके वो आ गए भाई। बस नाउ तो अब क्या निकालना है, now area of remaining part, area of remaining part, तो क्या आएगा भाई, हाँ जी, तो क्या आएगा, area of handkerchief minus 9 into में area of circle, area of circle 9 क्यों लिखेंगे, क्योंकि 9 Circle का एरिया माइनस करना है, ठीक है, बचे हुए भाग, बचे हुए भाग का क्षेत्रफल बराबर है रुमाल का क्षेत्रफल माइनस 9 गुने में वृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है, तो रुमाल का क्षेत्रफल साइड यानी भुजा की स्क्वायर, 9 इंटू में पाई आर स्क्वायर, साइड कितना है 42 का स्क्वायर 9 पाई बाईस बटा सात, आर कितना है सात गुने में सात, सात से सात घट गया, 42 का स्क्वायर होता है 1764, ठीक है भाई, कितना होता है 1764, और ये कितना आ गया, हाँ भाई बाईस गुने में नौ सत्ते तिरसठ, सत्रह सौ चौंसठ माइनस बाईस दिया छियासठ का छः रह गया छः, और ये एक सौ, अ, बाईस के एक सौ बत्तीस, ठीक है, एक सौ बत्तीस और छः एक सौ अड़तीस, तो ये माइनस होगा 14 में 6 गए 8, और फिर 15 में से 8 गए 7, और ये 3, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। नोट करो, नोट करो बच्चों।
ठीक है, चलिए चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। यह आपको बच्चों एक क्वाड्रेंट दिया हुआ है और इस क्वाड्रेंट में एक स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है। ओ ए पी बी क्यू और ये सी, और इसका एरिया निकालना है। ओ ए दे रखा है ट्वेंटी सेंटीमीटर। लो जी, अब देखो बच्चों, जब ओ ए बी सी एक स्क्वायर है तो जब ये ट्वेंटी है तो ये भी ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, ठीक है, ये भी ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, ये भी ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, सही बात है, चारों ट्वेंटी ट्वेंटी सेंटीमीटर होंगे। अच्छा अब एक बात बताओ भाई, अगर ये क्वाड्रेंट है पूरा तो ओ से लेके पी तक रेडियस है, ओ से लेके क्यू तक रेडियस है, तो ओ से लेके बी तक भी तो रेडियस ही होगा ना। क्यों? क्योंकि सेंटर से सरकमफ्रेंस तक की जो लेंथ होती है वो रेडियस होती है। ये बात हम शुरू से जानते आ रहे हैं, ठीक है बच्चों। अच्छा अब देखो जरा, अब देखो, हम्म, हाँ जी, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ओपी बराबर ओ क्यू बराबर ओ बी बराबर है क्या, रेडियस, मतलब त्रिज्या, मतलब त्रिज्या, ठीक है, ठीक। अच्छा उसके बाद ओ ए बराबर ए बी बराबर बी सी बराबर ओ सी, ठीक है, बराबर ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, side of square, side of square, वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा, ठीक है। अब देखो जब इतनी चीजें कर दी हमने, ठीक है, तो अब क्या होगा बच्चों, नाउ आ जाओ in triangle O A B, in triangle O A B, तो भाई ये देखो ये 90 डिग्री है क्योंकि स्क्वायर है, तो ये हाइपोटेनियस, ये बेस, ये परपेंडिकुलर, तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई यूजिंग पाइथागोरस, पाइथागोरस, ठीक है, तो हाइपोटेनियस कौन है, ओ बी का स्क्वायर, ओ ए का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर, ओ ए कितना है 20 का स्क्वायर, ए बी कितना है 20 का स्क्वायर, तो 20 का स्क्वायर 400 प्लस 400, बच्चों देखो 400 400 800 होता है, तो क्या मैं 800 को 4 इंटू में 200, 400 नहीं लिख सकता, 2 इंटू में 400, और इसके ऊपर का स्क्वायर जो है बच्चों, इसके ऊपर का स्क्वायर यहाँ पे ले आओ अंडर रूट, तो क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा ओ बी बराबर भाई 400 रूट से बाहर निकलेगा 20 रूट टू सेंटीमीटर, तो यानी ये कितना आ गया 20 रूट टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आ गया भाई रेडियस, रेडियस ऑफ क्वाड्रेंट, तो कितना आ गया 20 रूट टू सेंटीमीटर, ठीक है, चतुर्थांश की त्रिज्या, ठीक है। नाउ अब क्या भाई, अब क्या है area of shaded region, area of shaded region, ठीक है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, ठीक है, area of quadrant minus area of square. Hindi वाले क्या लिखेंगे कि भाई चतुर्थांश का क्षेत्रफल माइनस में वर्ग का क्षेत्रफल, तो एक बटा चार pi R square minus area of square by side की स्क्वायर, तो एक बटा चार पाई की वैल्यू 3.14 लेने के लिए बोला बच्चों, और आर है twenty root two, twenty root two minus side तो है 20 का स्क्वायर, हाँ जी, तो देखो क्या बनेगा one by four three point one four root two into root two two, twenty into twenty four hundred minus twenty का स्क्वायर भी फोर हंड्रेड, टू से फोर कटेगा टू, टू से इसको काटेंगे वन पॉइंट फाइव सेवन, तो वन पॉइंट फाइव सेवन मल्टीप्लाई में चार सौ माइनस चार सौ, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे सात चौक अट्ठाईस, दो पाँच दूनी दस और दो बाईस, ठीक है, और ये छः माइनस चार सौ, तो कितना आ गया बच्चों two two eight centimetre square. करो, इतना सा करना है, सिंपल सा क्वेश्चन है, नोट कर लो इसको फटाफट जल्दी।
चलो ये हो गया। 16 देखो, अब ये तो नोट कर लिया होगा। अब 16 देखो, चलिए क्वेश्चन नंबर 16 देखो बच्चों, कह रहा है ये एक स्क्वायर है, ठीक है, और इसमें ये डिजाइन बना हुआ है, ये डिजाइन बना हुआ है, ठीक है जी, और ये दे रखा है 90 90, आपको देख ही रहे हो, और ये सारे दे रखे हैं 8 सेंटीमीटर, ठीक है। हाँ भाई, तो हमें इस पोर्शन का एरिया निकालना है, तो कैसे निकालें? अगर मान लो मैं इसको ऐसे यहाँ ज्वाइंट कर देता हूं, नाम बना ए बी सी डी, ये पी, ये क्यू, ठीक है। अच्छा, अब अगर गौर से देखोगे बच्चों, अगर मैं इस वाले हिस्से को मान लो नेग्लेक्ट कर दूं, तो देखो आप गौर से देखना, या इस वाले हिस्से को नेग्लेक्ट कर दो क्यू वाले को, तो देखो ए, ये देखो ए बी पी डी, क्या क्वाड्रेंट जैसा लग रहा है? बिल्कुल लग रहा है। और अगर मेरे को ये एरिया निकालना है, ये वाला, मान लो ये वाला एरिया निकालना, तो एक पल के लिए इसको भूल जाओ, एक पल के लिए इसको भूल जाओ, तो देखो कैसा लग रहा है ये क्वाड्रेंट, और क्वाड्रेंट में से वही यानी कि सेक्टर, क्वाड्रेंट क्या हो गया, सेक्टर माइनस ट्रायंगल। अगर मैं इस क्वाड्रेंट में से ये ट्रायंगल माइनस कर देता हूं तो ये वाला एरिया आ जाएगा, और इसी का जब मैं डबल कर देता हूं तो मेरे को ये वाला एरिया मिल जाएगा। सही बात है, तो बस इतना सा करना है। हाँ भाई, radius of quadrant, radius of quadrant क्या, A B P D, A B P D, तो कितना है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। चतुर्थांश चतुर्थांश ए बी पी डी की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद क्या है, ठीक है, ए बी पी डी की त्रिज्या। इसके बाद क्या भाई, ट्रायंगल, ओ सॉरी ये तो हो गया ना। नाउ अब आ जाओ area of design, area of design, ठीक है, डिजाइन का क्षेत्रफल बराबर, हाँ जी, एरिया ऑफ, हाँ भाई क्या है, सॉरी टू इंटू में, टू इंटू में area of quadrant, area of quadrant क्या है, A B P D minus में एरिया ऑफ ट्रायंगल किसका, ए बी डी, ठीक है। हिंदी वाले लिखेंगे दो गुने में क्या भाई, चतुर्थांश ए बी पी डी का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये कितना हो गया, एक बटा चार पाई आर स्क्वायर माइनस ये कितना हो गया, हाँ भाई त्रिभुज एक बटा दो base A B perpendicular A D, तो two into one by four बाईस बटा सात R eight into eight minus one by two eight into eight, ठीक है। टू ये कट गया, टू ये कट गया, इलेवन, हाँ जी, टू इंटू में ऊपर से कॉमन आ रहा है एट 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 एट, कॉमन आ गया एट एट एट, नीचे से कॉमन आ रहा है टू, तो हाँ जी बताओ जब ऊपर से एट एट और नीचे से टू कॉमन आ गया तो बचा क्या इलेवन बाय सेवन, यहाँ से ऊपर से एट एट नीचे से टू कॉमन आ गया बचा क्या वन, टू से टू कैंसिल, हाँ भाई एट इंटू एट सिक्सटी फोर, इसको इससे करोगे वन से तो इलेवन, इसको इससे करोगे इलेवन, इसको इससे करोगे सेवन और नीचे को नीचे करोगे सेवन, तो सिक्सटी फोर इंटू में फोर अपॉन में सेवन, ये आ जाएगा टू फिफ्टी सिक्स अपॉन में सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। करो। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखो, अच्छा क्वेश्चन है। देखो। हाँ जी बच्चों देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भाई आपको एक ना क्वाड्रेंट दे रखा है, ये आपको दे रखा है क्वाड्रेंट, ठीक है, और इस क्वाड्रेंट को भाई ऐसे एक कॉर्ड मिला दिया, ठीक है, और उसी कॉर्ड को डायमीटर मान के इस पे एक सेमी सर्कल खींच दिया, ठीक है। तो कह रहा बताओ इसका एरिया क्या होगा, ठीक है, इसका एरिया क्या होगा। नाम दिया है ए बी सी, और यहाँ पे एक पॉइंट ले लेते हैं पी, और एक पॉइंट यहाँ पे ले लेते हैं क्यू, अपनी मर्जी से। तो कैसे करें भाई, कह रहा है कि अगर इसका रेडियस 14 सेंटीमीटर है, 14 सेंटीमीटर है, तो बताओ भाई कि एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या है, यानी बीसी को डायमीटर मान के एक किया गया है। अरे भाई सीधी सिंपल सी बात बताओ, रेडियस ऑफ क्वाड्रेंट आपको दिया हुआ है ना 14 सेंटीमीटर, चतुर्थांश का, चतुर्थांश की त्रिज्या ये आपको दी गई है, ठीक है। अच्छा, इन ट्रायंगल ए बी सी में आओ, 90 डिग्री के हिसाब से ये हाइपोटेनियस यूजिंग पाइथागोरस, ठीक है, तो यानी बी सी का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर, तो वही है 14 का स्क्वायर प्लस 14 का स्क्वायर 196 प्लस 196, क्या मैं इसे 2 इंटू में 196 लिख सकता हूँ, और ये बी सी का स्क्वायर स्क्वायर इधर आके रूट बन जाएगा, 196 निकलेगा 14 रूट टू सेंटीमीटर, तो बी सी कितना आ गया 14 रूट टू सेंटीमीटर।
फोर्टीन रूट टू सेंटीमीटर, ये लेंथ आ गई। ठीक है जी। अच्छा अब क्या है भाई, हमें इसका एरिया निकालना पड़ेगा पहले, इसका। क्यों? क्योंकि जब इसका एरिया निकलेगा तभी सेमी Circle से ये हिस्सा माइनस हो पाएगा, मतलब सेगमेंट का एरिया निकालना पड़ेगा। तो भाई area of segment, area of segment क्या भाई, बी क्यू सी, ठीक है, वृत्तखंड बी क्यू सी का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे भाई? Area of quadrant minus area of triangle B A C, B A C, यानी कि भाई ये सेगमेंट हो गया ना यार, सेगमेंट कैसे होगा भाई? चतुर्थांश में से ट्रायंगल माइनस चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से त्रिभुज का इस, तो एक बटा चार पाई आर स्क्वायर और इसका एक बटा दो ए सी और ए बी, तो एक बटा चार बाईस बटा सात, ये कितना आएगा चौदह गुना चौदह, एक बटा दो चौदह गुना चौदह, कटेगा दो कटेगा ग्यारह, हाँ भाई चौदह गुना चौदह बटा दो कॉमन आ गया, अंदर बचेगा ग्यारह बटा सात, अंदर क्या बचेगा ग्यारह बटा सात, और यहाँ से भी ऊपर से चौदह चौदह और नीचे से दो कॉमन आ गया, बचा एक, तो भाई फोर्टीन को काट दिया seven, seven into fourteen solve करो, ग्यारह माइनस सात बटा सात, सात से सात कट गया, चौदह गुने में चार, चौदह चौक छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो भाई इस वाले सेगमेंट का एरिया 56 सेंटीमीटर आ गया। नाउ अब हमें एरिया इस पार्ट का निकालना है, area of shaded region, area of shaded region. तो शेडेड रीजन से पहले भाई आपको पता ही है कि बीसी को इसने डायमीटर माना है, तो radius of, radius of semi circle, semi circle क्या बनेगा भाई, फोर्टीन रूट टू अपॉन में टू, तो कट गया सेवन, तो सेवन रूट टू सेंटीमीटर, ठीक है। अर्धवृत्त, अर्धवृत्त की त्रिज्या। नाउ अब क्या है, यहां तक हो गया। नाउ अब क्या है भाई, area of shaded region, area of shaded region, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो कैसे निकालेंगे, एरिया ऑफ सेमी Circle, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस एरिया ऑफ सेगमेंट, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ठीक है। छायांकित भाग का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये आपको भाई लिखना है हिंदी वालों को। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक बटा दो पाई आर स्क्वायर, ठीक है, और सेगमेंट का एरिया तो अभी अभी निकाला हमने कितना, 56, तो एक बटा दो बाईस बटा सात आर स्क्वायर, सात रूट दो, सात रूट दो माइनस छप्पन, सात से सात कटा, ठीक है भाई, तो बच्चा एक बटा दो गुना बाईस गुना सात गुना रूट दो गुना रूट दो, दो माइनस छप्पन, तो दो से दो कट गया, बाईस सत्ते एक सौ चौवन माइनस छप्पन, ninety eight centimetre square answer करो। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर नाइन आपको खुद करना है बस इसमें। ठीक है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन करना और एग्जाम्पल नंबर पांच करना है आपको खुद, एग्जाम्पल नंबर पांच। ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन आपको करना है। इसी के साथ ये चैप्टर होता है खत्म। क्वेश्चन नंबर नाइन भी आपको दिया करने के लिए, इसका नेक्स्ट क्लास में एक नया चैप्टर शुरू करेंगे थर्टीन। ठीक है, चलिए बाय। इसी के साथ ये चैप्टर यहीं खत्म होता है।